नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Arvind Namdeo. मैं Bhopal में Shivalaya Hospital में पेट एवं लिवर रोग विशेषज्ञ के रूप में कार्यरत हूं। एक सवाल मुझसे मैंने देखा कुछ समय से पूछा भी गया, पेशेंट्स भी आते हैं क्योंकि बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम है, तो मुझे लगा इस पर एक आंसर करना चाहिए। सवाल ये है कि पेशेंट कुछ भी हल्के पेट दर्द के लिए कभी-कभी अपनी सोनोग्राफी कराते हैं और उसमें उनको फैटी लिवर निकल के आता है, और ये बहुत कॉमन है, बहुत साधारणतः कई लोगों में ये चीज़ मिल रहा है क्योंकि प्रॉस्पेरिटी ज़्यादा हो रही है, लोग खा रहे हैं, लाइफस्टाइल ऐसी है कि बैठे रहते हैं, एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, खाने के लिए बहुत ज़्यादा मिल रहा है, जंक फूड ज़्यादा खा रहे हैं, तो थोड़ा वज़न बढ़ रहा है और उससे फैटी लिवर भी हो रहा है। अब यहाँ सवाल ये आता है कि जब फैटी लिवर आता है और उन्होंने डॉक्टर को कंसल्ट किया तो स्क्रीनिंग में उनको हेपेटाइटिस बी पॉजिटिव आ जाता है या सी पॉजिटिव आ जाता है, और ऐसे पेशेंट आते हैं फिर कि भाई ये अब लिवर स्पेशलिस्ट से मिलिए, तो बड़े घबराए हुए से आते हैं कि सर ये फैटी लिवर और हेपेटाइटिस बी का क्या कनेक्शन है या सी का क्या कनेक्शन है। तो पहली चीज़ तो मैं यहाँ बता दूं कि हेपेटाइटिस बी या सी का फैटी लिवर से कोई कनेक्शन नहीं है। हालांकि हेपेटाइटिस सी जब थोड़ा सा ज़्यादा होता है तो उसमें कुछ केसेस में फैटी लिवर बनने भी लगता है, बट समझना यह है कि ये एक जस्ट अ कोइंसिडेंस है कि आपकी लाइफस्टाइल के चलते आपको फैटी लिवर था, स्क्रीनिंग किया गया और एक और चीज़ आपको पता चल गई जिसमें आपको हेपेटाइटिस बी या सी पॉजिटिव आ गया। तो इस पर मैं वीडियोस कर चुका हूं, दोनों में कनेक्शन कुछ भी नहीं है। हेपेटाइटिस बी और सी एक वायरल इन्फेक्शन है जो अलग तरीके से फैलता है, जिसमें कि आपको इंजेक्शंस कंटामिनेटेड लग गए हो, टैटूइंग कराई हो आपने, या कहीं शेविंग वगैरह कराई हो, या मदर इन्फेक्टेड थी तो प्रेगनेंसी के दौरान ही बेबी को हो गया, या अनप्रोटेक्टेड सेक्स किया गया, तो इन सब चीज़ों से जो है ये हेपेटाइटिस बी और सी फैलता है। जैसे सी जो है पंजाब और इस तरफ बहुत ज़्यादा है because वहाँ ड्रग अब्यूज ज़्यादा है, इंजेक्शंस यूज़ करते हैं कॉमन, तो उसके चलते ये सी ज़्यादा फैलता है। हेपेटाइटिस बी और सी वायरस से होने वाली डिजीज़ है, अगर सही समय में पकड़ में आती है तो इसका इलाज बहुत आसान है। दोनों में ही कमेंडेबल रिमार्केबल मेडिसिन आ चुकी हैं जो आपके बी और सी को काफ़ी हद तक खत्म कर सकती हैं। अब रही बात फैटी लिवर की, तो फैटी लिवर जो है ये लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीज है। शराब पीने से फैटी लिवर होता है, और जो लोग शराब नहीं पीते हैं, यदि वो मोटे हैं, डाइट उनकी ठीक नहीं है, तो उसमें फैटी लिवर होता है। ये सारी बातें मैं कह चुका हूँ। एक कनेक्शन जरूर है दोनों में कि यदि फैटी लिवर के साथ हेपेटाइटिस बी या सी पॉजिटिव आ गया तो आम भाषा में बोले तो ये वैसी चीज हो गई जैसे करेला नीम चढ़ा, यानी कि एक कड़वी चीज है जो कि ऑलरेडी और कड़वी हो गई है। कहने का मतलब है कि फैटी लिवर अपने आप में लिवर को कमजोर कर सकता है, खराब कर सकता है। वैसे ही हेपेटाइटिस बी या सी भी अपने आप में लिवर को कमजोर या खराब कर सकता है। अब आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि दोनों यदि साथ में हैं तो लिवर और तेजी से खराब हो सकता है। ये कनेक्शन जरूर हम बोल सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि जिनको फैटी लिवर है उनको हेपेटाइटिस बी या सी होगा या जिनको हेपेटाइटिस बी या सी है तो उससे उनको फैटी लिवर हो जाएगा, ऐसा नहीं है। लेकिन यदि ये दोनों एक साथ हैं कि आपकी लाइफस्टाइल भी खराब है, कि आप शराब भी पी रहे हैं, या आप मोटे भी हैं, आपको शुगर ब्लड प्रेशर भी है, और ऐसे में आपकी रिस्क मतलब बोलना चाहिए रिस्क टेकिंग बिहेवियर है या कुछ इस तरह से हुआ कि एक्सपोजर हो गया हेपेटाइटिस बी और सी को, और यदि वायरस भी अंदर आ गया तो दोनों मिलके आपके लिवर को बड़ी तेजी से खराब कर सकते हैं, कॉम्प्लिकेशंस बड़ी तेजी से कर सकते हैं। फैटी लिवर के बाद जो है फाइब्रोसिस, सिरोसिस और फिर अल्टीमेटली सिरोसिस के सारे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो डेफिनेटली यदि फैटी लिवर है तो हमें उसका इलाज तो लेना ही है। शराब बंद कर देनी चाहिए अगर लेते हैं। ओबेसिटी, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर या कोलेस्ट्रॉल की गड़बड़ी है तो उसको ठीक करें, एक्सरसाइज करें, अपना ओबेसिटी, मोटापा ठीक करें, ब्लड प्रेशर, शुगर कंट्रोल करें और जो आपकी जो भी रिस्क फैक्टर्स एसोसिएटेड हो सकते हैं उनको सबको कंट्रोल करें ताकि फैटी लिवर आप ठीक रखें अपना, उसको इग्नोर नहीं करें। और यदि हेपेटाइटिस बी सी साथ में आए तो डेफिनेटली एक वायरस है तो उसके सारे टेस्ट कराएं अपने। अगर वायरल लोड ज़्यादा है, लिवर कमज़ोर हो रहा है तो डेफिनेटली उसकी दवाइयाँ हैं जो आपको प्रॉपरली लेना चाहिए। तो इतना ही कनेक्शन है और आई थिंक ये दोनों ही चीज़ें इंडिया में बड़ी कॉमन है, तो इसको लेकर घबराने की जरूरत नहीं है। बस प्रॉपर आप उसका इलाज लें, प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट करें ताकि आप होने वाले कॉम्प्लिकेशन से बच सकें। दोनों ही ठीक हो सकते हैं। हेपेटाइटिस सी की दवाइयाँ दो तीन महीने चलती हैं, जड़ से खत्म हो सकता है। Hepatitis B depending upon viral load और स्टेज पे उसकी दवाई का ड्यूरेशन तय होता है, पर वो कंट्रोल तो होता ही है, कुछ केसेस में खत्म भी हो सकता है। फैटी लिवर तो डेफिनेटली पूरी तरह से आपके हाथ में है, सही समय में पकड़ के आप अपनी लाइफस्टाइल सुधारेंगे तो आप ठीक हो सकते हैं। आई होप ये वीडियो कुछ हद तक आपके कंफ्यूजन क्लियर करेगा। इसके बाद भी कुछ सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। नमस्कार।